मैं आप पार्षब ताय हुसेन आप सबको बताना चाहता हूं जो भी खबर मेरे बारे में चलाई जा रही है वो सरा सर गलत है ये गंदी रादमीती के चलते मुझे बढ़नां के या रहा है मुझे घशिटा जा रहा है जब से कपिर मिशा ने बढ़का भासर दिया है तब से ह हालात खराब हैं जहां पर जगे जगे पत्थर बाजी ये तमाम चीज़ें की घटने समने को मिल रही है वैसा ही परसों हमारे यहां भी हुआ जिसको देखते हुए हमने तुर्ण पुलिस से सुनपत किया एक बहुत सारी भीर मेरे जो ऑफिस का गेट है उसे तोड़के चलासी ली गई उसको अच्छे से चेक किया गया और पुलिस नहीं हमें मेरे परिवार के साथ हमें यहां से सुख्षित बाहर भेज दिया गया था हमसे कह जाए था कि आप यहां से अपने किसी सेफ जगे हट जाई है क्योंकि यहां बिल्लिंग पर दौन तरफ से कोई भी आदमी इस पर दौबारा से खतरा या बबाल ना उसक आपनी जान आप सिर्फ किजिए और मैंने उनसे गुहार लगाई थी कि सर यहां से फोर्स ना रटाएं फोर्स अगर यहां से घटी तो मेरे बिल्लिंग का दौबारा से फिर कोई नाजाई फादा उठा लेगा जो मैं नहीं चाहता किसी कीमत पर भी बड़ी मुश्किल से बड़ी कोशिस की थी कि दरवाजा ना टूटे दरवाजे को हमने पीछे से जो वहां से हट गी और उसके बाद दौबारा से दंगया ने वही काम किया जिसका मुझे डर था यह जो भी हुआ है बहुत गलत हुआ है मैं से बहुत दुखी हुँ मुझे बड़ी तकलीफ है आप यकीन जानिये मैं एक सच्छा अच्छा भार्किया मिसल्मान हूं और मैं हमेशा से हिंदु मुझनी भाई चाले कि यह काम करता रहा हूं आगे भी करता रहूंगा मेरे बारे में जो भी अफ़वा चलाई जा रही है को मुझे बिस्वास कीजिए यकिन कीजिए मैं अपने बच्छों की सोगन खाता हूं मैं इस तरह की हरकत इस तरह की घटिया राज निती कभी न मैंने करी है और न मैं कर सकता हूं दिल्ली में आग लगी रहे हैं यह यही चाहते हैं इसलिए इनोंने रास्ते बंद किये इसलिए दंगे जैसा महाल बना रहे हैं हमारी तरफ से एक भी पर्थर नहीं चलाए हमारे सामने खड़े हैं मैं आप सब के बिहाफ पर यह बात कह रहा हूं ट्रंप के जाने तक तो हम शांती से जा रहे हैं लेकिन उसके बाद हम आपकी भी नहीं सुनेंगे अगर रास्ते खाली नहीं हुए तो कि अब जाफराबाद और चांद बाद खाली करवा लीजिए ऐसी आपसे बिंती कर रहे हैं उसके बाद हमें रोटता आपड़े हैं वारत माता की जए मात्रा मात्रा